प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने रेडियो के माध्यम से आम लोगों तक पहुँचने के लिए शुरू किये गए मन की बात कारेकरम का रविवार को 49 सवा संसकरन था प्रधान मंत्री मोधी के कारेकरम के जरीए देशवासियों को संबोधित करते हैं लेकिन इस बार हिमाचर प्रदेश के मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने प्रधान मंत्री मोधी के कारेकरम को न्यू शिमला के डियेवी स्कूल में लोगों के साथ सुना प्रदार मंत्री ने इस बार के कारेकर में सरदार वल्लब भाई पटेल का जिक्र किया साथ ही उन्होंने कहा कि इस 31 अक्टूबर को सरकार गुजरात में बनी सरदार वल्लब भाई पटेल की याद में स्टेच्यो अफ यूनिटी को देश को समर्पित करेंगी जो पटेल को सची शर्धाजली होगी स्टैच्यू आफ यूनिटी दुनिया की सबसे उची प्रतिमा है और सरदार पटेल की 31 अक्टूबर को जियनती के मौके पर एकता की दोड में सभी वरके लोगों से भाग लेने का आगरे किया जाएगा देश तुनिया अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए एनवी न्यूज यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें